अस्सलाम वालेकुम, welcome to Dija talk. PMA Pakistan Military Academy के जानिब से लेटेस्ट जॉब्स अनाउंस कर दी गई हैं, जिसके लिए आपने गूगल पर जाकर सर्च करना है एक्सपर्ट जॉब 24। फर्स्ट वेबसाइट आएगी, आपने उसको ओपन कर लेना है। थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो नीचे इसका जो सरफेस है वो आपको नज़र आ जाएगा, Pakistan PMA Pakistan Military Academy latest job. इस पॉइंट के ऊपर आपने क्लिक कर देना है तो इनकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आप ऑफिशियली उनके पोर्टल पर चले जाएंगे। कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शंस हैं जो आप रीड कर लेंगे तो आपके लिए how no हो जाएगा, चीज़ें आसान हो जाएंगी। उसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। पोस्ट नेम इसमें मल्टीपल है, जेंडर इसमें male and female both are eligible, दोनों अप्लाई कर सकते हैं। डिपार्टमेंट इसमें Pakistan Military Academy है। एजुकेशन इसमें मिडल, मैट्रिक, इंटरमीडिएट, बैचलर से मास्टर तक की है। एज लिमिट इसमें 18 टू 30 ईयर्स है। अप्लाई प्रोसेस इसमें बाय कोरियर है। डोमिसाइल इसमें ऑल ओवर the Pakistan है। वैकेंसी इसमें परमानेंट है। लास्ट डेट इसकी 9 October 2023 है। उसके बाद Pakistan Military Academy की कुछ और इंस्ट्रक्शंस हैं जो आप रीड कर लेंगे तो इट्स गुड फॉर यू। उसके बाद आपका एडवर्टाइजमेंट आ जाएगा, Pakistan Military Academy PMA Kakul। इसके बाद नीचे आप देखें कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं जो आप रीड कर लें, जो आपके लिए बहुत आसानी पैदा करेगी। अटैच्ड फ़ोटोकॉपी, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, इसके अंदर उन्होंने बताया हुआ है कि जो आपने एप्लीकेशन है अपनी वो 9 अक्टूबर से पहले जमा करवानी है। अगर आप उसके बाद जमा करवाएंगे तो वो इसके ज़िम्मेदार नहीं होंगे। कुछ चीज़ें जो है उन्होंने रिक्वायर्ड मांगी हैं वो आप देख लें। अटेस्टेड आपकी जो सर्टिफिकेट है, तलीमी कारकर्दगी है, उसकी जो सर्टिफिकेट की कॉपी है वो अटेस्टेड होनी चाहिए। जो आपने डिप्लोमा किया है उसकी भी कॉपी होनी चाहिए। आपकी जो आईडी कार्ड है CNIC वो कलर में होना चाहिए, कंप्यूटराइज कॉपी उसकी होनी चाहिए। और उसके बाद आपका जो डोमिसाइल है उसकी भी एक कॉपी होनी चाहिए। ये तमाम तर जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अटेस्टेड होने चाहिए, ये रिक्वायरमेंट है। उसके बाद आपकी क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। जो फर्स्ट वैकेंसी है, फर्स्ट वैकेंसी जो है वो आपकी है sports coach BPS 12 Sindhi rural and urban. इसमें जो शहरी हैं और देहाती हैं वो दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो क्वालिफ़िकेशन है इंटरमीडिएट होना चाहिए आपका। फ़िज़िकल ट्रेनिंग जो है वो इसमें रिक्वायरमेंट है उनकी। 3 साल का आपने कोर्स किया हो इसके अंदर, और जो आर्मी से रिटायर्ड लोग हैं वो भी इस, इस जॉब के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद स्पोर्ट्स कोच लेडीज़ की ये जॉब है, वैकेंसी है BPS 12 Sindhi, Sindh वालों के लिए यह 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका स्विमिंग का। आप कैंडिडेट को स्विमिंग कंपटीशन के लिए रेडी कर सकें। उसके बाद C P T R O P M W S B B P twelve Sindh की जॉब है। इसके अंदर आपकी जो क्वालिफ़िकेशन है वो इंटरमीडिएट है, दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए आपको किसी भी अच्छी जगह का। उसके बाद कैटलॉगर है, इसके अंदर बैचलर की डिग्री चाहिए आपको, लाइब्रेरियन साइंस हो, यूनिवर्सिटी जो है वो किसी भी अच्छी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आपने किया हो, इसका जो रिज़ल्ट है वो मेरिट पर आएगा। उसके बाद टेक्नीशियन इलेक्ट्रिश इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल जो है इनकी जॉब्स हैं, इनके अंदर जो रिक्वायर्ड है एजुकेशन वो जो है इंटरमीडिएट है और तीन साल का एक्सपीरियंस आपका चाहिए। इसके अंदर भी जो रिटायर्ड आर्मी ऑफिसर्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद L D C B P S eleven lower divisional clerk की जॉब है, ये पंजाब वालों के लिए है। इसमें तालीम मैट्रिक है, टाइपिंग स्पीड आपकी जो वो है थर्टी वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। उसके बाद नर्स असिस्टेंट की जॉब है, ये पंजाब से है सीट, मैट्रिक होनी चाहिए, साइंस के साथ डिप्लोमा अगर आपने किया है तो वो हो, एक साल का आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी अच्छे हॉस्पिटल का जो नर्स हैं उनका। और अगर इसके अंदर आर्मी से रिटायर्ड ऑफिसर्स अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं इसके अंदर। उसके बाद paint G R D guard eleven B P S six Sindh की जॉब है ये। इसके अंदर जो एजुकेशन है वो मिडल होनी चाहिए, आपको नॉलेज होना चाहिए कलर्स की मिक्सिंग का, कलर स्कीम का, डिस्टेम्पर, डिस्ट्रिक्ट डिस्टेम्पर वगैरह आप कर सकें और मुख्तलिफ़ तरह की जो चीज़ें होती हैं, जो लिखाई होती है बोर्ड के ऊपर आप वो कर सकें। ये तमाम तर जो इन्फॉर्मेशंस थी वो मैंने आपको बता दी है एडवर्टाइज़मेंट की। उसके बाद जो नोट है आपका वो है ये कि जो अट्ठाईस अठारह से तीस साल के जो लोग हैं वो इस वैकेंसी के अंदर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो आर्मी से रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं वो अगर उनकी एज पैंतालीस साल तक भी है तो वो भी इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो इंटरव्यू होगा वो कम जो आपका इंटरव्यू है वो चौदह अक्टूबर 2023 को होगा, हफ्ते वाला दिन होगा, सैटरडे, और आठ बजे होगा। कोई अलहदा से इसके लिए कॉल या मैसेज आपको नहीं आएगी। इंटरव्यू देने के लिए जो कैंडिडेट आएंगे उनके पास अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, ओरिजिनल सी एन आई सी होना चाहिए, उन्होंने जो डिप्लोमा किया है, जो भी चीज़ की है वो आपकी ओरिजिनल होनी चाहिए। Military dairy guard military dairy farm gate पर आपने ये जो ये टेस्ट है ये आपका वहाँ पर होगा। उसके बाद आपके जो फ़ोन नंबर है, जो आपका मौजूदा फ़ोन नंबर है वो आपने देना है। <clears throat> आपने मौजूदा जो फ़ोन नंबर है अपना वो देना है। जो कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं वो एक ही पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं, दो या तीन पोस्ट पर अप्लाई नहीं कर सकते, एक दफ़ा में एक पोस्ट पर ही अप्लाई कर सकते हैं। अब दो जो कोटा सिस्टम है इसके अंदर डिफरेंट है, वो जो वुमेंस हैं उनके लिए दस फ़ीसद कोटा है और जो मिनॉरिटीज़ हैं उनके लिए पाँच फ़ीसद है और जो ट्रांसजेंडर है ख्वाजा सरा उनके लिए एक फ़ीसद है और जो डिसेबल लोग हैं उनके लिए दो फ़ीसद है। ये कोटा जो है ये भी आप रीड कर लीजिएगा। और जो रिज़ल्ट होगा इनकी एकेडमी वालों की तरफ से आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते, कोई भी या किसी तरह की बात उसमें नहीं कर सकते। इस इंफॉर्मे इस वीडियो के अंदर मैंने आपको तमाम तर जो डिटेल्स हैं जो उन्होंने बताया है वो मैंने आपको सब कुछ बता दिया है और ये आपने कोरियर के थ्रू इनको भेजना है। एड्रेस भी मैंने आपको बता दिया है। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।